सो गाइज़ यहाँ पर आ चुकी है TalkBack 15 की बेहतरीन अपडेट। इसमें जो सबसे बड़ा यहाँ पर काम हुआ है वो generative AI का हुआ है, यानी कि इसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को इंटीग्रेट किया गया है और बहुत अच्छे से इंटीग्रेट किया गया है। मतलब आप कहीं पर भी हो, कोई भी फोकस पर हो, आप जो है एआई से पूछ सकते हो, मतलब एआई आपको बताएगा, वो भी सिर्फ एक क्लिक में TalkBack का यूज करते हुए कि आप कहाँ पर हो और वहाँ पर क्या दिखाई दे रहा है, है ना। अब यहाँ पर ये बहुत जगह पर यूजफुल हो सकता है जहाँ पर कोई अनलेबल बटन आपको दिखाई दे रहा है, वहाँ पर एआई आपको डिस्क्राइब करेगा, TalkBack नहीं। जो TalkBack के आइकन डिस्क्राइब होते थे पहले वो इतना अच्छे से नहीं करते थे और एआई का यूज नहीं होता था। बट अभी आप सुनेंगे, मैं आपको इससे वीडियो भी डिस्क्राइब करा के दिखाऊंगा। जी हाँ, वीडियो भी डिस्क्राइब करा सकते हो। इवन अब अगर आप कहीं पर हो जहां पर कैप्चा है तो वो भी एआई आपको बताएगा कि उसमें क्या कैरेक्टर्स लिखे हुए हैं। मतलब जो TalkBack नहीं पढ़ेगा वो आपका ये जो है रीड करेगा। तो ये जो बेहतरीन इसमें जो रेवोल्यूशनरी सबसे बड़ा चेंज आया है वो यहाँ पर TalkBack 15 में यही आया generative AI का। तो वीडियो भी डिस्क्राइब करा के दिखाऊंगा, फोटो भी डिस्क्राइब करा के दिखाऊंगा, है ना, फोन का एक फोकस भी डिस्क्राइब करा के दिखाऊंगा। तो वीडियो काफी इंपॉर्टेंट है, एंड तक आपको जरूर देखनी है वीडियो। वीडियो में लाइक जरूर कर देना, काफी इंपॉर्टेंट है, सभी के साथ शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon को ऑल पर सेट कर लो, ऐसी ही वीडियोस आपके लिए आती रहेंगी। मैं उम्मीद करता हूं कि आप इस वीडियो से कुछ ना कुछ जरूर सीखेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, सबसे पहले हम TalkBack सेटिंग्स में चलेंगे और जो इसके वैसे तो तीन फीचर इसमें आए हैं, एक तो ये इमेजेस वाला है, दूसरा हम देखते हैं दो ऑप्शंस और देखते हैं क्या है। TalkBack सेटिंग में चलेंगे।
TalkBack. TalkBack settings. TalkBack settings.
अब यहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन जो है वर्बोसिटी में हमको देखने को मिला है, वर्बोसिटी में चलेंगे।
New features. Audio. Text. To, verbosity. Verbosity.
यहाँ पर सबसे लास्ट में आएंगे।
Speak element IDs. Speak punctuation and symbols. Sum.
यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं जो आपकी पंक्चुएशंस और सिंबल्स होती हैं, है ना, कि आपको ये कितना रीड करके बताए। सेम ऑप्शन आपको जो है जीशो में, सेम ऑप्शन आपको एनवीडीए में, सेम ऑप्शन आपको जॉज में मिलता है, यहाँ पर भी मिलता है। मतलब जो आपके डैश डैश होते हैं, कोलन कोलन होते हैं, तो अगर आप मोस्ट पर कर दोगे, यहाँ पर तीन ऑप्शन है, देखिए
Speak punctuation and symbols on top. Most. All.
All है, ये सारा कुछ रीड करेगा, सारे सिंबल्स, जैसे टाइम में भी बताता है ten colon forty nine P M, हर जगह जो भी डैश वैश होगा सब जगह रीड करेगा।
Most.
Most में ये थोड़े से कम रीड करेगा, एट्टी परसेंट या seventy five percent.
Ticked. Sum.
सब में जो इंपॉर्टेंट जो सिंबल्स और पंक्चुएशन होते हैं वही रीड करेगा। तो ये आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हो कि आपको रखना है। बैक करेंगे,
Verbosity. TalkBack.
सबसे लास्ट में चलेंगे अब हम बैक करके TalkBack सेटिंग में।
Contact Google Disability Support. Get Help Using TalkBack.
यहाँ पर ये यहाँ पर ये ऑप्शन आया है कॉन्टैक्ट गूगल डिसेबिलिटी सपोर्ट का। ये पहले भी था बट ये काफी अंदर जाकर था, बट डायरेक्टली अब यहाँ पर आपको मिल गया है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे, जो गूगल का जो डिसेबिलिटी सपोर्ट वाला वेबसाइट है वो ओपन हो जाएगा। और मैंने इस पर वीडियो बनाई है किस तरीके से आगे आपको चैट करनी है, तो वो देख सकते हो। सेम प्रोसेस यहाँ पर आ जाएगा, बस मेन ये ऑप्शन बाहर आ गया और कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं है। अब जो मेन हमारा ऑप्शन बचा हुआ है
General. Advanced Open talk to talk. Uh, Braille.
वर्जन सुन लीजिए पहले,
Uh, open TalkBack at the Play Store. Current TalkBack version 15.0.
है ना, 15.0 इसका वर्जन है,
Uh, cover pro- cut, customize customize met. Cover proximity image and icon. Cover proximity custom image and icon descriptions.
है ना। इसका नाम है इमेज एंड आइकन डिस्क्रिप्शन, इस पर क्लिक करेंगे।
Image and get detailed detailed image get detailed AI image descriptions when you select describe image from the TalkBack menu. You can also get automatic descriptions when you focus on an image or icon. Automatic descriptions work without an internet connection.
अब यहाँ पर एक चीज ध्यान से सुनिए, यहाँ पर ये जो डिस्क्राइब इमेज वाला फीचर है काम किस तरह से करता है। डिस्क्राइब इमेज का मतलब सिर्फ इतना ही नहीं है कि ये सिर्फ इमेज को ही डिस्क्राइब करेगा। यहाँ पर डिस्क्राइब इमेज का ऑप्शन है कि आप कहीं पर भी हो, आइकन का मतलब क्या है, जहाँ पर भी आप हो वो, वो जगह एक आइकन है। अब यहाँ पर भी मैं हूँ, यहाँ पर भी डिस्क्राइब इमेज का ऑप्शन मिलेगा हमको, ये देखिए, तो ये भी एक आइकन है, तो इसको भी डिस्क्राइब करेगा एआई, है ना।
TalkBack describe describe image. Image and
अब यहाँ पर इस ने एक और चीज लिखी हुई है कि जो आपके ऑटोमेटिक डिस्क्रिप्शन होते हैं, जैसे आप अनलेबल आइटम या किसी भी आइकन पर फोकस रखते हो जो बोल नहीं रहा है, जो वो ऑटोमेटिकली डिटेक्ट करता है, वो आपका बिना इंटरनेट के भी काम करेगा। जी हाँ, जो विदाउट जो, अ, इंटरनेट भी काम करेगा वो ऑटोमेटिक डिस्क्रिप्शन काम करेगा। मतलब यहाँ पर क्लिक करके आप डिस्क्रिप्शन ऑफलाइन नहीं ले सकते, ये क्योंकि एआई का यूज करता है TalkBack मेन्यू वाला। लेकिन जो ऑटोमेटिक डिस्क्रिप्शन होते हैं वो आपके बिना इंटरनेट के भी काम करेंगे, तभी ये हमसे 50 या कुछ एमबी की फाइल भी डाउनलोड करवाता है। ठीक है, आगे चलेंगे।
detailed image descriptions on.
बस आपको इसको ऑन करना है। अब हम इसका कमाल देखना चालू करते हैं, बैक करेंगे तो यहाँ पर हमारे सामने जो है हमारे गाने का कवर आर्ट ओपन है, देखिए इमेज ओपन है।
Higher high cover artwork.jpg. Window files by Google.
ठीक है, ये एक इमेज यहाँ पर ओपन है। अब हम यहाँ पर TalkBack मेन्यू पे जो है डिस्क्राइब इमेज पर क्लिक करेंगे।
TalkBack menu.
अब ये पहला ऑप्शन ही है, इस पर क्लिक करते हैं, प्रोसेसिंग साउंड चालू हो गई और यहाँ पर इमेज का डिस्क्रिप्शन देगा।
Describe image.
देखिए
Detected. Im-
बहुत ही जल्दी ये प्रोसेस करता है कुछ ही सेकंड्स में। अब यहाँ पर सिर्फ क्लोज बटन है, इसमें आस्क का ऑप्शन होना चाहिए था एक।
A romantic scene of a couple in the rain. Detected. Image.
ठीक है, आप सुनते हैं क्या इमेज में डिटेक्ट हुआ है।
A romantic scene of a couple in the rain, standing under a pink umbrella. The man is wearing a black leather jacket, and the woman is wearing a pink dress. They are looking at each other lovingly, with the woman holding a rose in her hand. The scene is lit by street lamps, which give a soft romantic glow. The word Pyre High is written in large pink letters across the top of the image, and the words Paras Bhardwaj and lyrics. Jin Raj are written below. The image is framed by a video player, with a red stop button visible in the lower right corner.
ठीक है, यहाँ पर आपने सुना इसने जो इमेज का डिस्क्रिप्शन है वो दिया है और इतने डिटेल में दिया है, इसने कुछ भी नहीं छोड़ा है। अब ये तो एक इमेज का डिस्क्रिप्शन इसने दे दिया, ऐसे आप किसी भी इमेज का डिस्क्रिप्शन ले सकते हो, कहीं पर भी आपका फोकस है। अब हम वीडियो का डिस्क्रिप्शन आपको लेकर दिखाते हैं।
Files by navigate.
यहाँ पर हम अपने गाने की जो है, अ, वीडियो ओपन करते हैं, उसके बाद हम आपसे बात करते हैं।
More.
तो अब देखिए यहाँ पर हमने जो अपने गाने की वीडियो है उसको प्ले किया है, अभी पॉज है ये, है ना, ये हमारी जो वीडियो है वो प्ले हो रही है।
Play. Rewind 10. Block and lands.
देखिए प्ले करके दिखाते हैं आपको।
Re- play.
है ना? तो ये हमारे गाने की वीडियो है। अब आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा, जब आपकी वीडियो चल रही है, तब यहाँ पर आपको जो स्क्रीन है वो फुल हो जाती है, पता है आपको। वहाँ पर कुछ भी आसपास दिखाई नहीं देता तो वहाँ पर आपको डिस्क्राइब इमेज का ऑप्शन नहीं मिलेगा, क्योंकि TalkBack को लगेगा कोई भी फोकसेबल थिंग यहाँ पर नहीं है। और अगर आप प्ले बटन पर रहते हुए डिस्क्राइब इमेज पे क्लिक करते हो तो भी यहाँ पर कुछ नहीं होगा, क्योंकि वो प्ले बटन का डिस्क्रिप्शन देगा। अब आपको सबसे पहले तो इसको लैंडस्केप में करना है यहाँ से।
Fast. Navigate up. Rewind. Lock in landscape.
ठीक है लॉक इन लैंडस्केप आप करेंगे तो हो सकता है आपको फोकस दिखाई ना दे तो आप किसी और वीडियो प्लेयर में प्ले करेंगे, जहाँ पर वो फुल स्क्रीन में दिखे बट यहाँ पर एक वीडियो प्लेयर का जो एक आइकन होता है, वो वहाँ पर फोकस लेकर जैसे यहाँ पर अभी ये जो छोटी स्क्रीन में ही आपको पोर्ट्रेट में ही ये जो ड्यूरेशन दिखा रहा है, यहाँ पर जो है ना एक तरह की वीडियो दिखाई दे रही है।
One sec. Five minutes and six.
तो यहाँ पर फोकस रख के जब मैं डिस्क्राइब इमेज पर क्लिक करूँगा तो जो भी वीडियो में इस समय पर दिखाई दे रहा है, वो यहाँ पर जो है, वहाँ पर डिस्क्राइब हो जाएगा। तो यहाँ पर हम जो है TalkBack मेन्यू ओपन करने के बाद देखिए डिस्क्राइब इमेज पर क्लिक करेंगे।
Speech. Describe image.
तो अब यहाँ पर हम देखते हैं किस तरह से यहाँ पर ये जो है हमको इमेज डिस्क्रिप्शन इमेज नहीं है, ये वीडियो है। मतलब वीडियो को वो इमेज समझेगा, जो भी दिखाई दे रहा है उसका डिस्क्रिप्शन यहाँ पर ये देगा, वीडियो का डिस्क्रिप्शन।
Device lock. Talk back. Detected.
Okay यहाँ पर अब हमारी इमेज का डिस्क्रिप्शन, वीडियो का डिस्क्रिप्शन आया है। अब इस पर ध्यान दीजिए, जब वीडियो कंटिन्यूसली चल रही है फुल स्क्रीन में, तब आपको डिस्क्राइब का ऑप्शन नहीं मिलेगा, क्योंकि फुल स्क्रीन में वीडियो ही चल रही है। आपको जो भी वीडियो का डिस्क्राइब करवाना है सीन, आप उसको वहाँ पर रोकिए, पॉज करिए, तो पॉज करते समय जो दिखाई दे रहा होगा वो आपको ये बताएगा। तो ऐसे अगर आपको बाद में भी कोई डिस्क्रिप्शन है तो वीडियो को पॉज करके आपको लेना पड़ेगा, चलती वीडियो का डिस्क्रिप्शन ये आपको नहीं देगा।
This is a dark and moody image of a man standing in front of a large pink moon in the night sky. He is wearing a black jacket over a white shirt and black pants. The man is silhouetted against the moon, which creates a sense of mystery and intrigue. The image is likely from a music video or a short film.
ठीक है, अभी यहाँ पर ये, अब यहाँ पर याद रखिएगा इसने क्या बोला, हम वीडियो को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं जहाँ पर सीन को चेंज वगैरह हो।
Five. Two minutes and 33.
अब यहाँ पर हमने इसको 50 परसेंट पे ला दिया, पता नहीं क्या चेंज हुआ है क्या नहीं वीडियो में।
Play.
चलिए अब हम इसको डिस्क्राइब करवाएँगे एक बार, क्या डिस्क्राइब करता है
Talk back. Detected. Im.
अब देखेंगे।
A woman in a pink sari stands in front of a large moon. The woman is looking off to the side, and her hair is long and dark. There are flowers in the foreground and background. The words pyre, i.e. pyre, are written in cursive on the image, and an arrow points downwards towards the woman. The bottom of the image has a timestamp of 0234 and a red record button that says 050.
ठीक है, ये बाकी की टाइम ड्यूरेशन दिखा रहा है, लेकिन वीडियो में जितना ये देख पा रहा है उतना आपको ये रीड करके बता रहा है। अभी इसको हम फुल स्क्रीन में करेंगे तो ये और भी डिटेल में बताएगा। तो इस तरह से यहाँ पर हमने TalkBack की मदद से वीडियो डिस्क्राइब करी है दोस्तों, वीडियो है ना। बस आपको इस डिस्क्राइब इमेज का एक बार कंसेप्ट समझना है, ये करता कुछ नहीं है।
Microsoft.
आपकी स्क्रीन पर जो भी दिखाई दे रहा है उसको डिस्क्राइब करेगा और ये हर जगह आपको मिलेगा। जैसे मैं बैटरी वाले पे लेके आता हूँ फोकस, यहाँ पर भी मेरे को डिस्क्राइब इमेज का ऑप्शन मिलेगा, देखते हैं।
Battery 96%. Talkback menu.
ये पहला है, देखिए अभी उसको भी डिस्क्राइब कर देगा।
Describe him.
Detected. The image shows a blue rectangle with rounded corners. Inside the rectangle, in white, is the number 96.
ठीक है, बैटरी है ये बता रहा है आपको। तो अब ऐसी कहीं पर भी, कहीं पर भी मैं फोकस लाऊँगा, मैं स्टॉप रिकॉर्डिंग पे फोकस लाता हूँ, ये मिलेगा ही मिलेगा आपको।
Microsoft. Stop record. Talk back.
अब सुनिए,
Detected. The image is a white circle with a red square in the center. The circle is on the dark blue background. The red square is slightly off center, closer to the bottom.
ठीक है, तो ये बता रहा है क्या दिख रहा है वहाँ पर। तो ये आपको स्टॉ-, ये जो डिस्क्राइब इमेज का ऑप्शन है हर जगह दिखाई देगा ही दिखाई देगा।
Stop. Re-
बस आपको इसका कंसेप्ट समझ लेना है। तो इस तरह से आप इससे स्मार्टली कुछ भी डिस्क्राइब करवा सकते हो, किसी भी इनएक्सेसिबल ऐप को एक्सेसिबल बनवा सकते हो, कैप्चा करवा सकते हो, वीडियो डिस्क्रिप्शन करवा सकते हो, बहुत कुछ करवा सकते हो अगर आपको इसका समझ में आ गया। और जो ऑटोमेटिक डिस्क्रिप्शन है वो विदाउट इंटरनेट भी काम करेंगे। तो ये TalkBack ने जो है अपने इस अपडेट में लाया है, generative AI को इंटीग्रेट किया है। उम्मीद है आपको डिटेल में ये समझ में आया होगा। तो कैसे लगी आपको वीडियो कमेंट करके बताइए, अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, सभी के साथ शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लो, ऐसी ही वीडियोस आपके लिए आती रहेंगी। व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप में आप लोग और पे से जुड़ सकते हो। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।